अशोक नगर में बीजेपी सांसत केपी यादव की मुसीबते लगातार बढ़ रही है जाती प्रमाण पत्र रद्द किये जाने के बाद अब केपी यादव और उनके बेटे सार्थक यादव के खिलाफ एफाई यार दर्द की गई है फिलाल अशोक नगर को तवाली में उनक मुगवली SDM ने केपी यादव और उनके बेटे का जाती प्रमान पत्र रद्द कर दिया था दरसल 2019 लोकसभा चुनाव के चुनावी मैदान में कॉंग्रेस की कद्दावर नेता जो तरादित सिंथिया को हरा कर चर्चा में आए केपी यादव और उनके बेटे सार्थक या पारे साथ अधिक जानकारी के लिए समवाद दाता योगेश गुपता जड़ो हुए हैं योगेश केपी यादव और उनकी बेटे पर फाई यार दर्च हुई है अब लगातार देखा जाया तो उनकी मुश्किलें बढ़ रही हैं क्या कुछ कहेंगे आप योगेश जिस परकार से देखा जाया तो वो पहले कॉंग्रेस में थे उसके बाद उनकी मुश्किलें जो लगातार बढ़ती ही जा रही हैं बीजेपी को जॉइन किया तो क्या माना जाए कॉंग्रेस उनसे बदला निकाल रही है किसी बात का जी मैं आपको बता दू कि अभी कुछ समय पहले ही बीजेपी भी जाती परमाल पत्र को लेकर बहुत उनको कह रहा था लेकिन अभी जाती परमाल पत्र का लश्क हुआ उसके बाद बीजेपी भी अब इसी मामले में उलस पी उलस रही है चलिए बहुत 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 जन्यवाद तमाम जानकारी के लिए तो केपी आदव पर एफाईयर दर्च कर दी कही है स्टेम ने उनका जाती प्रमान पत्र रद्द कर दिया है गुनासांसर के पी यादव की लगतार यहाँ पर मुश्किले बढ़ी हुई देखने को मिल रही है